नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए घर में बचे हुए ब्रेड से बनी एक बहुत ही स्वादिष्ट और स्वीट सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो अगर घर में ब्रेड बच जाए तो आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इस स्वीट सी रेसिपी को झटपट बना सकते हो और आप इस रेसिपी को बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये स्वीट सी रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ घर में बचा हुआ ब्रेड लिया है। तो सबसे पहले अभी हमें इनके जो साइड होते हैं उन्हें कट करना है। तो आप ये रेसिपी इन ब्रेड के साइड को कट किए बिना भी बना सकते हो। तो यहाँ मैंने चार ब्रेड लिए हैं और उनके यहाँ साइड कट कर लिए हैं। तो साइड कट किए हुए ब्रेड को आप फेंके नहीं, उनका चूरा बना के आप उन्हें एक ब्रेड क्रम्स की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद हमें एक मिक्सर का बर्तन लेना है और उसमें हमें ये सारे ब्रेड के बारीक पीसेस करके डालना है। तो यहाँ मैंने सारे ब्रेड के बारीक पीसेस करके मिक्सर के बर्तन में डाल दिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इनका एकदम बारीक पाउडर बनाना है। तो यहाँ मैंने इस ब्रेड का एकदम बारीक पाउडर बना लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इस पाउडर को एक बाउल में डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इस पाउडर में पाव कप दूध डालना है। तो हमें इन ब्रेड क्रम्स में ज़्यादा दूध नहीं डालना है, थोड़ा सा ही दूध डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसके गोले बनाने हैं। तो मैंने यहाँ इस साइज़ में इसके गोले बना लिए हैं। तो आप इसे छोटे भी बना सकते हो या आप इसे बड़े भी गोले बना सकते हो। तो इसी तरह ही अभी हमें इस सारे डो के गोले बना लेने हैं। तो यहाँ मैंने इसके सारे गोले बना लिए हैं। फिर उसके बाद हमें एक बाउल लेना है और उसमें हमें दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालने हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इस पाउडर में आधा कप दूध डालना है और इसका हमें एकदम पतला सा पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ मैंने कस्टर्ड पाउडर का पेस्ट बना लिया है। फिर उसके बाद मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें दो चम्मच तेल या घी डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें ब्रेड के सारे गोले डाल देने हैं।
फिर हमें इन सारे गोलों को इस तेल में सेलो फ्राई कर लेना है। तो हमें इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा ही फ्राई करना है। तो यहाँ देखिए ये ब्रेड के गोले फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें निकाल देना है। फिर आगे के प्रोसेस के लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। फिर सबसे पहले हमें इसमें दो कप दूध डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालनी है। फिर हमें इस दूध में कस्टर्ड पाउडर का पेस्ट डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार चीनी डालनी है। तो मैंने इसमें चार चम्मच चीनी डाली है, तो आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें चीनी डाल सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को दो मिनट तक अच्छी तरह से उबाल लेना है। तो अभी यहाँ ये पेस्ट उबलनी शुरू हो गई है और ये कस्टर्ड अभी बनके तैयार हो चुका है। तो अभी मैं गैस को बंद कर देती हूँ। फिर उसके बाद अभी हमें इसे सर्व करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें दूध का कस्टर्ड डालना है। तो यहाँ मैंने इस बाउल में कस्टर्ड डाल दिया है। फिर उसके बाद हमें ब्रेड के गोले लेने हैं और इस कस्टर्ड के पेस्ट में डालने हैं। तो यहाँ मैंने कस्टर्ड के पेस्ट में ब्रेड के गोले डाल दिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स या टूटी फ्रूटी से गार्निशिंग करनी है और इसे हमें गर्मा गर्म सर्व करना है। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए रेसिपी के साथ। तो thanks for watching my video.